जय माता दी मेरे स्वीट स्वीट व्यूवर्स, आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए दही की गाढ़ी वाली लस्सी, वो भी बिल्कुल एकदम बिना बीटर के और बिना मशीन के। तो आओ देखते हैं ये कैसे बने और इसे बनाने के लिए क्या चाहिए। फ्रेंड्स, दही की लस्सी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बड़ा बाउल ले लेंगे और इस बाउल में डालेंगे हम दही। तो मैं बना रही हूँ एक गिलास दही, आपको जितनी बनानी है आप इस क्वांटिटी को डबल कर देना। तो सेम आपकी जो लस्सी बनेगी दही वाली वो बिल्कुल गाढ़ी इसी तरह बनेगी। तो ये मैंने लिए हैं दो चमचे भरकर गाढ़ी वाली दही। फ्रेंड्स, आज जो ये दही की लस्सी बन रही है ये आपको बिल्कुल तरोताज़ा रखेगी। तो अब इस दही में हम डाल देंगे पिसी हुई चीनी। अगर आपके पास पिसी हुई चीनी ना हो तो आप नॉर्मल चीनी भी डाल सकते हैं, पर मैं पिसी हुई इसलिए डाल रही हूँ कि जल्दी से मिक्स हो जाती है। तो मैंने दो चमचों में दही में डाली है दो चम्मच भर के पिसी हुई चीनी। और अब इसे हमें इस तरह के विस्कर से या फोक से या स्पून से अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इसे हम तब तक मिक्स करेंगे कि चीनी और दही आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो फ्रेंड्स, आपको दिख रहा होगा कि चीनी और दही आपस में अच्छे से मिक्स हो गए और इसमें कोई लम्स नहीं है। ये एक तरह से बिल्कुल स्मूथ बैटर बनके तैयार हो गया है। इस स्टेज पे हम डाल देंगे इसमें आइस क्यूब, बर्फ़। तो मैंने इसमें डाल दिए पाँच छः बर्फ़, क्योंकि इसमें हम पानी ऐड नहीं करेंगे। हम बना रहे हैं एकदम गाढ़ी वाली दही की लस्सी। इसे अब बस एक मिनट और फेंटना है कि हमारी जो बर्फ़ है वो अपना ठंडक दही के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए और हमारी लस्सी बनके तैयार हो जाए। तो देखो फ्रेंड्स, हमारी दही की लस्सी बनके एकदम तैयार हो गई है। हमें बर्फ़ के घुलने का वेट नहीं करना है। इस स्टेज पे ये सर्व करने के लिए तैयार है। बस आपको ये चेक करना है कि हमारी दही के अंदर कोई लम्स नहीं होने चाहिए और चीनी भी अच्छे से मिक्स हो गई हो और ये अच्छी तरह से चिल्ड हो गई हो। तो फ्रेंड्स, मेरी एक गिलास लस्सी बनके बिल्कुल हो गई है तैयार। तो आपको ये मेरी दही की लस्सी जो मैंने बनाई है आज, जो आपको देगी फुल एनर्जी, जिसे आप नवरात्र में एक बार पीकर पूरे दिन रहेंगे तरोताज़ा और आपका पेट भी रहेगा फुल। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हो सके तो अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें, क्योंकि नवरात्रे चल रहे हैं तो सबको ही कुछ ना कुछ ठंडा और खाने का मन करता है, पीने का मन करता है। तो फ्रेंड्स, ये मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स कट करके रखे हैं। इस तरह से हम सर्व करते टाइम ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे। आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी ड्राई फ्रूट्स इस पर डाल सकते हैं। मैंने तो इस पर काजू बादाम किशमिश डाले हैं। तो इस तरह से मेरी दही की लस्सी बनके हो गई है बिल्कुल एकदम पीने के लिए तैयार। Happy Navratri to all. तो फ्रेंड्स, मैं चलती हूँ और आप मुझे बताना कि आपको ये मेरी दही की sweet lassi कैसी लगी जो मैंने बनाई है पंजाबी स्टाइल से नवरात्रि स्पेशल। तो फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में। Bye bye, see you, take care, enjoy Geeta Singh recipes. Thanks for watching. जय माता दी दोस्तों।